Welcome students. The topic of our today's lecture is early blight of potato. आलू की अगेती अंगमारी या अगेती झुलसा रोग। यह डिजीज सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट्स वहाँ पर रिकॉर्ड की गई और उसके बाद वर्तमान में जो है विश्व के सभी भागों में यह डिजीज़ पाई जाती है। सबसे पहले जो यूनाइटेड स्टेट में इसको रिकॉर्ड किया गया, उसके बाद विश्व के हर भाग में ये रोग पाया जाता है। और भारत में देखें तो ये सामान्यतः जो है Indo Gangetic plains, Indo Gangetic plains और नीलगिरी हिल्स यहाँ पर जो है कॉमनली पाया जाता है। और इस रोग में यह रोग जो है लेट ब्लाइट से कुछ पहले हमें दिखाई देता है। फसल पर बुआई के तीन या चार हफ्ते बाद प्रकट होता है और जो लेट ब्लाइट डिजीज़ होती है उससे पहले दिखाई देता है। लेट ब्लाइट सामान्यतः ठंडे क्षेत्रों में ज़्यादा होती है, जबकि Early Blight डिजीज़ ठंडे और गर्म दोनों ही प्रदेश दो, दोनों ही क्षेत्रों में जो है ये सामान्य रूप से हमें नजर आती है। Occurs in cool as well as warm areas, दोनों ही ठंडे और गर्म दोनों ही क्षेत्रों में ये रोग पाया जाता है। अब हम देखते हैं इसके लक्षण, सिम्टम्स देखते हैं। इस तरह से हमें जो है इस पर सिम्टम्स नज़र आते हैं। Initially the disease appears as small scattered pale brown spot, pale brown spot on leaflet. Leaf के ऊपर हमें दूर दूर बिखरे हुए फीके भूरे और कोणीय आकार की चित्तियाँ या स्पॉट्स हमें नज़र आते हैं। और ये जो स्पॉट्स है बाद में जो है माइसीलियम की हरी नीली वृद्धि जो है, हरित नीली वृद्धि की वजह से ये जो है क्या होते हैं, ये ढक जाते हैं। The spots later turn to deep greenish blue colour due to mycelial growth. की जो स्पॉट बनते हैं स्कैटर्ड पेल स्पॉट, वो जो है बाद में माइसीलियल ग्रोथ की वजह से ग्रीनिश ब्लू कलर में जो है परिवर्तित हो जाते हैं। Lower leaf, lower leaves are attacked first and then progress upwards. इस प्लांट्स में जो लोअर लीफ होती है पौधे की वो सबसे पहले प्रभावित होती है, उसके बाद ये डिजीज़ धीरे धीरे अपर लीफ की ओर जो है प्रोग्रेस करता है। वहाँ पर भी, वहाँ की पत्तियाँ भी जो है ऊपर की पत्तियाँ भी इस रोग से प्रभावित हो जाती है। और इस रोग में नेक्रोसिस, नेक्रोटिक जोन बन जाता है और नेक्रोटिक जोन में जो है वो किसके द्वारा हम उसको करेक्टराइज कर सकते हैं, उसका लाक्षणिक गुण क्या है, concentric ridges with target board effect appears. अब इस पिक्चर को अगर ध्यान से देखें तो हमें इस तरह से टारगेट बोर्ड कंसंट्रिंग रिजेस नज़र आएगी और यहाँ पर ये टारगेट बोर्ड एरिया इस तरह से ये लीफ के ऊपर नज़र आएगा। ये इसका जो है करेक्टरिस्टिक फीचर है और इस फीचर की वजह से हम इस डिजीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं और जो है बाहर से देख कर पहचान सकते हैं कि इसके अंदर जो है Early Blight डिजीज़ हुआ है। तो इस संकेंद्री कटकों द्वारा लक्ष्य पट प्रभाव या टारगेट बोर्ड इफेक्ट प्रकट होता है, जो इस रोग का प्रमुख डायग्नोस्टिक फीचर है। और इस स्पॉट के चारों ओर हरा रंग धुंधला हो जाने से एक संकरा और क्लोरोटिक जोन बन जाता है। Chlorotic zone. Necrosis occurs due to toxins, alternaric acids produced by the pathogen. Pathogen के द्वारा जो टॉक्सिन सीक्रेट किए जाते हैं, अल्टरनेरिक एसिड जो सीक्रेट किया जाता है, उस टॉक्सिन्स और इस एसिड की वजह से जो है ये जो है नेक्रोटिक जोन या नेक्रोसिस इस टिश्यूज़ के अंदर हो जाता है और narrow chlorotic zones also seen around the spot. और जो स्पॉट है, ये जो स्पॉट है उसके चारों ओर से क्लोरोटिक जोन दिखाई देता है, हरिमाहीन क्षेत्र हमें नजर आता है। ड्राई वेदर, अगर मौसम अगर शुष्क है, सूखा है, तो क्या होगा कि स्पॉट जो है वो हार्ड हो जाएंगे और लीफ जो है मुड़ जाएगी। In dry weather spot turn hard and leaves curl, whereas in humid weather spot merge with each other forming large patches. अगर ह्यूमिड कंडीशन है, वेदर ह्यूमिड है, तो स्पॉट जो है, जो स्पॉट आपस में मिल जाएंगे और बड़े-बड़े पैचेस बना देंगे और उसमें जो है रोटिंग भी जो है स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि पैचेस बड़े-बड़े बन गए और लीफ में जो है रोटिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। और रोग का जब भीषण प्रकोप होगा, जब सीवियर डिजीज़ सीवियर कंडीशन में होगा, तब जो लीफ सिकुड़ कर भूमि में गिर जाती है और पौधे के तने पर नेक्रोटिक लेशंस बन जाते हैं और इस कारण जो संपूर्ण पौधा या फिर इसकी जो कुछ शाखाएं जो है वो नीचे गिर जाती है। इसके अलावा हम देखें तो इस डिजीज़ का जो प्रभाव है वो उसके ट्यूबर पर भी होता है। डिजीज़ का प्रभाव ट्यूबर पर भी होता है और स्टेम पर भी होता है। Tubers may also be affected, showing brown black necrotic lesions on the skins. और ट्यूबर पर होने की वजह से इसकी जो है मार्केट और फिर कमर्शियल वैल्यू जो है, इसकी मार्केट वैल्यूज इसकी कम हो जाती है, इसके अंदर स्टार्च की कमी भी हो जाती है और ये ट्यूबर आकार में छोटे भी होते हैं और संख्या में कम हो जाते हैं। तो इस तरह से इसके जो इम्पोर्टेंट सिम्टम्स है वो इसके ऊपर जो है कंसंट्रिंग डिजीज़ जो टारगेट बोर्ड इफेक्ट शो करते हैं और उसके चारों ओर क्लोरेटिक जोन बन जाता है और ये जो है नेक्रोसिस होता है वो टॉक्सिन्स और अल्टरनेरिक एसिड की वजह से होता है और इस एसिड की वजह से लीफ जो है धीरे धीरे इसमें कर्लिंग हो जाती है और वहाँ पर जो है मृत होकर के और नीचे की ओर गिर जाती है। और ये इस रोग का प्रभाव लीफ के साथ साथ, लीफलेट के साथ साथ स्टेम और ट्यूबर पर भी होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कॉजल ऑर्गेनिज्म।
पैथोजन इसका कौन सा है? अल्टरनेरिया सोलेनाई। अल्टरनेरिया सोलेनाई इसका पैथोजन है और यह पैथोजन जो है ड्यूटेरोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज फॉर्म क्लास का मेंबर है, order Moniliales, form family Dematiaceae and pathogen Alternaria solani. Alternaria solani चूँकि हम जानते हैं deuteromycetes form class imperfect fungi कहलाती है, उसके अंदर जो माइसिलियम की कंडीशन है वो माइसिलियम हम जानते हैं कि माइसिलियम इसके अंदर well developed, branched, freely branched, septate, light brown and multinucleate condition, multinucleate condition. तो इस तरह का इसके अंदर माइसिलियम पाया जाएगा, सुविकसित, शाखित, हल्का भूरा और बहुकेंद्रकीय स्थिति इसके अंदर। Hyphae are first intercellular and intercellular and then intracellular. सबसे पहले जो हाइफी इंटरसेलुलर होगा, होस्ट टिश्यूज के बीच में जो है उसके अंदर जो स्पेस होगा उसमें ग्रो करेगा, उसके बाद में इंट्रासेलुलर फॉर्म में जो है ग्रो करता है। और अल्टरनेरिया के जो कोनिडियोफोर जो बनते हैं वो सिंगली या फिर छोटे-छोटे ग्रुप्स में बन सकते हैं। और इसके अलावा जो है ये क्या करते हैं कि जो स्पॉट बनेंगे कि अल्टरनेरिया में जो लीफलेट पर जो स्पॉट बने हैं, कंसंट्रिक रिजेस बनी है, उसके सेंटर से, उसके सेंटर में जो लीफ के जो वहाँ पर स्टोमेटा होंगे, उस स्टोमेटा के थ्रू, उस स्टोमेटा से वो कोनिडियोफोर बाहर की ओर रिलीज होंगे और वहाँ से फिर जो है हर एक कोनिडियोफोर जो है कोनिडिया का डेवलपमेंट करता है। वहाँ पर उस पर जो है कोनिडियोफोर के ऊपर कोनिडिया का निर्माण होता है और एपिकली फॉर्म में शीर्ष भाग पर और एक कोनिडियोफोर के ऊपर एक सिंगल कोनिडिया का निर्माण होता है, सिंगल कोनिडिया का निर्माण होगा। अब हम कोनिडिया देखते हैं कि वो इसके अंदर जो है अल्टरनेरिया का कोनिडिया हमें किस तरह से दिखाई देता है। तो ये अल्टरनेरिया का कोनिडिया जो कि मल्टी सेलुलर कंडीशन में है और ये एक सिंगल कोनिडिया है, मल्टी सेलुलर जो है कोनिडिया, और इसमें जो ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडिनल दोनों ही सेप्टा, ये ट्रांसवर्स सेप्टा और ये लॉन्गिट्यूडिनल सेप्टा, दोनों ही सेप्टा पाए जाते हैं। और ये पार्ट जो है टिप पार्ट, उसको ये बीक, बीक लाइक स्ट्रक्चर, तो हम कह सकते हैं कि conidia usually single, beaked, muriform, olivaceous brown, golden yellow to olivaceous brown. अगर इसके कोनिडिया देखें, beaked conidia, muriform, olivaceous green, olivaceous brown, 9 to 11 transverse and 1 to 5 longitudinal septa. Longitudinal septa 1 to 5 Transverse septa nine to eleven. तो इस तरह से लॉन्गिट्यूडनल सेप्टा और ट्रांसवर्स सेप्टा की वजह से एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर कोनिडिया की, और ये कोनिडिया जो है मॉइस्ट वेदर में, नम जो है मौसम में यहाँ से फ्री होते हैं हवा के द्वारा, और यहाँ से जो है जर्मिनेट होकर के और हर एक कोनिडिया जो है इसके अंदर जो सेल होती है उसे जर्म ट्यूब निकलती है। तो कम से कम जो है five to ten germ tube, जैसे ये कोनिडिया है तो यहाँ से ये जर्म ट्यूब यहाँ से रिलीज़ करेगा इसी तरह से। तो जितनी इसके अंदर सेल है उतनी ये जर्म ट्यूब रिलीज़ कर सकता है। तो ये स्ट्रक्चर पैथोजन की, उसके माइसीलियम की, कॉनिडियोफोर और कोनिडिया, इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है तो इसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं डिजीज़ साइकिल, रोग चक्र की जो किस तरह से रोग फैलता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि डिजीज़ जो है soil borne as well as air borne, मृदोड और वायु के द्वारा होने वाला दोनों तरह का ये रोग है। प्राइमरी सोर्स जो है और सेकेंडरी सोर्स ये जो है सॉइल बॉर्न और एयर बॉर्न दोनों के द्वारा। अब mycelium and conidia can survive in the soil और on the diseased plant debris. Soil के अंदर चूँकि लीफ स्पॉट जो है होस्ट डिजीज्ड प्लांट का जो डेब्रिस सॉइल में गिरने के बाद उस डेब्रिस में ये माइसीलियम और इसके कोनिडिया बने रहते हैं उस डेब्रिस पर। और उसके बाद इसके अलावा ये जो उसका कोलेटरल होस्ट है, समपार्श्विक परपोषी जो है टोमेटो, जैसे कि टोमेटो इसका सम कोलेटरल होस्ट है, उस पर भी जो है ये पैथोजन सर्वाइव करता है और इसके रिकरेंस में जो है डिजीज रिकरेंस में सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है। तो ये इसके अलावा कि जो अल्टरनेरिया सोलेनाई है, पोटैटो के जो डिजीज्ड प्लांट का डेब्रिस, उसके अलावा टोमेटो पर भी ये रिकरेंस करता है, वहाँ पर भी ये सर्वाइव रहता है और डिजीज़ को जो है प्रत्यावर्तन करता है। और इसके अलावा कॉन्टामिनेटेड ट्यूबर, कॉन्टामिनेटेड जो संक्रमित आलू के जो कंद है वो भी जो है प्राइमरी इन्फेक्शन का एक बहुत बड़ा स्रोत है। तो plant debris, disease plant debris and contaminated tuber, ये इसके प्राइमरी इन्फेक्शन के सोर्स है।
सेकेंडरी इन्फेक्शन देखें, सेकेंडरी स्प्रेड देखें कि रोग का जो है द्वितीयक रूप से प्रसार कैसे होता है। तो रोग का द्वितीयक प्रसार जो है वो कोनिडिया के द्वारा होता है, जो कि प्राइमरी स्पॉट, जो प्राइमरी स्पॉट बनता है लीफ के ऊपर और उसकी लीफ रप्चर्ड होती है और वहाँ से जो कोनिडिया रिलीज होता है इंसेक्ट के द्वारा या एयर एजेंसी के द्वारा, तो फिर जो है वहाँ से फ्री होकर के और एयर ब्लोन होकर के और हेल्दी प्लांट पर, पोटैटो के हेल्दी प्लांट्स पर उसकी लीफ पर गिरते हैं और उसमें जो है सेकेंडरी इन्फेक्शन कोज करते हैं। और ये डिसेमिनेटेड जो कोनिडिया होते हैं वो विंड के द्वारा हो सकते हैं, वाटर के द्वारा और इंसेक्ट के द्वारा, किसी भी एजेंसी के द्वारा हो सकते हैं। और इस रोग के प्रसार के लिए जो सबसे अनुकूल परिस्थितियां हैं और जिससे कि वो डिजीज़ सीवियर हो जाए, और उसके लिए होता है अबंडेंट मॉइस्चर और frequent rains followed by warm and dry weather. तो इस तरह से जो है इसके अंदर अबंडेंट मॉइस्चर और फ्रीक्वेंट रेन, ये अगर ये कंडीशन होती है तो रोग जो है सीवियर फॉर्म में आ जाता है, बहुत ही घातक सिद्ध होता है। तो ये रोग चक्र सीड बॉर्न, सॉइल बॉर्न और air borne disease, primary infection contaminated tuber के द्वारा और डिजीज प्लांट जो डेब्रिस सॉइल में है उसके द्वारा होता है, और रोग का जो सेकेंडरी इन्फेक्शन या सेकेंडरी स्प्रेड जो है वो कोनिडिया के द्वारा होता है। नेक्स्ट, कंट्रोल मेजर। सबसे पहले हम देखते हैं रोकथाम के उपाय में फील्ड सैनिटेशन, खेत की स्वच्छता। कि पोटैटो की जो है हम खुदाई करते हैं, उस खुदाई के तुरंत पश्चात जितने भी सॉइल में जो प्लांट डेब्रिस है डिजीज प्लांट के, उसको इकट्ठा करके वहाँ से रिमूव कर देना चाहिए, जला देना चाहिए, सैनिटेशन कर देना चाहिए। उसके बाद हम देखते हैं फसल चक्र, क्रॉप रोटेशन। और क्रॉप रोटेशन में जो है हम इसके, हम जानते हैं कि इस रोग के जो कवक है अल्टरनेरिया, उसके कोनिडियम और माइसीलियम जो है एक से पंद्रह वर्ष तक भूमि में पड़े रोगग्रस्त पौधे अवशेष जीवित रह सकते हैं। तो हमें कम से कम दो साल का फसल चक्र, दो साल का फसल चक्र अपनाना चाहिए, ताकि क्या है कि रोग का इन जो है पैथोजन का इनोक्यूलम पोटेंशियल वो कम हो जाए। Next control measure, foliage spray, छिड़काव, पत्तियों पर छिड़काव करना। फोर टू फाइव स्प्रे, चार से पाँच स्प्रे के बीच तक हम कर सकते हैं। इसमें two percent solution of Dithane M forty five, Blitox fifty and Zineb, इसका जो है स्प्रे टू परसेंट सॉल्यूशन बना करके और अगर हम चार से पाँच तक छिड़काव करें, स्प्रे करें, तो हम जो है इस रोग को नियंत्रित कर सकते हैं।
इसके अलावा आलू की जो है अगेती झुलसा रोग, अगेती अंगमारी रोग को नियंत्रित करने के लिए कई रोग रोधी किस्में जो है वो भी बनाई गई है। उस किस्मों का प्रयोग करके भी हम इस रोग को नियंत्रित कर सकते हैं। और ये रोग रोधी किस्में हैं कुफरी नवीन, कुफरी सिंदूरी, कुफरी अलंकार, कुफरी जीवन। इसमें जो कुफरी नवीन ये पहाड़ी क्षेत्रों के लिए है और मैदानों के लिए जो है कुफरी सिंदूरी और कुफरी जीवन ये जो है मैदानी इलाकों के लिए है और कुफरी नवीन जो है वो पहाड़ी क्षेत्रों के लिए है। तो इस तरह से हम इस डिजीज़ रेजिस्टेंट वेराइटीज़ को यूज़ करके भी इस रोग को कंट्रोल कर सकते हैं। Thank you.